हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh समस्त सम्मानित छात्र छात्राओं का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूँ। आज हम B.Ed.3rd Sem के प्रथम प्रश्न पत्र शिक्षा में मापन एवं मूल्यांकन अर्थात measurement and evaluation in education के अंतर्गत भावी लखनऊ विश्वविद्यालय परीक्षा हेतु कुछ संभावित प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। यदि आप इनको तैयार कर लेंगे तो ज़रूर इस पेपर में आपको अच्छे से अच्छे अंक प्राप्त होंगे। B.Ed.3rd Sem के अंतर्गत जो पहला पेपर है वह है शिक्षा में मापन एवं मूल्यांकन। इसके अंतर्गत जो फर्स्ट यूनिट है उसमें कौन-कौन से जो शॉर्ट क्वेश्चन हैं वह इम्पोर्टेंट है, उस पर चर्चा करेंगे। उसके बाद सबसे अंत में हम जो इस बार का परीक्षा पैटर्न है क्या है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम यूनिट फर्स्ट में जो शॉर्ट क्वेश्चन हैं वो कौन-कौन से होंगे जिनको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ देख रहे हैं आपके सामने सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वह आपके सामने जैसे स्क्रीन पर है कि मापन का अर्थ बताइए, अर्थात मीनिंग ऑफ मेजरमेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट क्वेश्चन में 2018 में भी पूछा गया है। इसके अलावा जो दूसरा इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है, मापन और मूल्यांकन में अंतर बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 2018 में ये भी पूछा गया है कि what is the difference between measurement and evaluation. इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, जैसे आप देख भी रहे हैं कि मूल्यांकन की उपयोगिता समझाइए, यह भी महत्वपूर्ण है, इसको भी आप देख लेंगे। और यहाँ पर जो अंतिम यहाँ प्रश्न दिया हुआ है, अ, उसके आगे भी हैं भी अगले पेज में कि मूल्यांकन के प्रयोजन बताइए, तो यह भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको भी आपको देखने की ज़रूरत है फर्स्ट यूनिट में। अब हम आगे जो क्वेश्चन दिए हुए हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर जो 9 यहाँ पर दिया है यह भी बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा की दृष्टि से कि निर्धारण, निर्धारण मापनी का उल्लेख कीजिए, जो रेटिंग स्केल है उसके बारे में पूछा जा रहा है, तो यह भी बहुत महत्वपूर्ण, इसको भी आप एक बार देख लेंगे। और ये जो 11 नंबर पे क्वेश्चन दिया हुआ है, मापन मूल्यांकन के उपकरण क्या हैं, tools of measurement and evaluation, तो ये क्या-क्या है उनको भी आपको देखना होगा, यह भी महत्वपूर्ण है।
मापन की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, यह भी महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार जिससे जो फर्स्ट यूनिट है, इसमें से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न थे उस पर मैंने आपको अपना राय और महत्वपूर्ण जो हमारा ओपिनियन है वो बताया आपको। अब हम फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत ही जो हमारे लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उनको भी देख लें, उनको भी समझ लें कि आखिर किन किन क्वेश्चंस को हमें देखना होगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो क्वेश्चन नंबर दो है, एग्ज़ाम के पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको अगर आप देख लेंगे ज़रूर आपको फर्स्ट यूनिट से आपको ये मिलेगा कि मापन एवं मूल्यांकन के कार्यों का वर्णन करते हुए इसकी विशेष, इसकी आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। Explain the functions of measurement and evaluation and throw light of its need. बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पता होना चाहिए कि जो लॉन्ग क्वेश्चन होगा वो ट्वेल्व मार्क्स का होगा। जो शॉर्ट क्वेश्चन होंगे वैसे तो वो फोर मार्क्स के होते हैं, लेकिन इस बार अगर पैटर्न बदला रहेगा तो वो फिर एट मार्क्स का हो जाएगा। अब हम इसी जो हमारी जो फर्स्ट यूनिट है उसमें जो लॉन्ग क्वेश्चन और हैं उनको भी देखने की ज़रूरत होगी, क्योंकि हर यूनिट से आपको दो दो क्वेश्चन दिए रहेंगे जो पुराना पैटर्न है हमारा। अगर नए पैटर्न आएगा तो उसमें सीन बदला रहेगा, वो भी मैं अभी आपको डिस्कस करूंगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो आपका थ्री है, मापन एवं मूल्यांकन से क्या अभिप्राय है, इसके उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। 2019 में आया है कि what is the meaning of measurement and evaluation, throw light on its purpose and in and importance. तो यह भी महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको भी आप देख लेंगे। फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत ये लॉन्ग क्वेश्चन के अंतर्गत आता है। और अगला है मापन के विभिन्न स्तरों एवं मापनियों का वर्णन कीजिए, 2018 में ये भी पूछा गया है, तो इसको भी आप बता आ, देख सकते हैं, रट पढ़ सकते हैं एक बार। इसके अलावा जो इस यूनिट से जो और महत्वपूर्ण एक और क्वेश्चन बनता है कि मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं, मूल्यांकन की विशेषताएं बताते हुए मापन एवं मूल्यांकन से में संबंध स्पष्ट करें। ये जितने भी लॉन्ग क्वेश्चंस हैं वो ट्वेल्व मार्क्स के होंगे। तो यहाँ पर what do you understand by evaluation, describe in salient features and explain relation between measurement and evaluation. और ये जो अंतिम यहाँ पर है इसको भी आप देख लेंगे एक बार कि मापन एवं मूल्यांकन की त्रुटियों का उल्लेख कीजिए। तो फर्स्ट यूनिट से इतने आपको लॉन्ग क्वेश्चन जो मुझे संभावित लग रहे हैं, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, उन पर मैंने आपको डिस्कस किया। अब हम सेकंड यूनिट की बात करेंगे। जो सेकंड यूनिट के जो हमारे शॉर्ट क्वेश्चन हैं उनको भी देख लें, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन के साथ साथ हम लॉन्ग को भी देखेंगे। तो शॉर्ट में जो पहला आपका क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मूल्यांकन की मात्रात्मक प्रविधियों का वर्णन कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप पढ़ेंगे। और ये तो और महत्वपूर्ण है, मापन के उपकरण से आप क्या समझते हैं, टूल्स ऑफ मेजरमेंट, और मापन के प्रमुख उपकरणों का उल्लेख कीजिए, कौन-कौन से आपके टूल्स हैं।
तो टूल्स बहुत हैं, आपने पढ़ा भी होगा, इन्वेंट्री है, क्वेश्चनार है, ये सब चीज़ें आपको पढ़ाई गई होंगी। अगला क्वेश्चन है, मापन के उपकरण की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है, विश्वसनीयता से आप क्या समझते हैं, 2019 में पूछा भी गया है। और परीक्षण मानकीकृत मानक क्या है, यह भी आप पढ़ेंगे, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। और अगला है, सेमेस्टर प्रणाली के गुण दोष बताइए, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। और जो यहाँ पर फर्स्ट यूनिट के बाद जो सेकेंड यूनिट हमारी, उसके अंतर्गत जो शॉर्ट क्वेश्चन है, ये जो अंतिम इसमें दिख रहा है, श्रेणी मापनी रेटिंग स्केल से क्या तात्पर्य है, उसके उद्देश्य बताइए। तो ये जितने प्रश्नों के बारे में हमने बताया, ये सेकेंड यूनिट के शॉर्ट क्वेश्चन थे। शॉर्ट क्वेश्चन के लिए निर्धारित अंक चार अंक रखा गया है, लेकिन अगर नया पैटर्न रखा गया जो कि यूनिवर्सिटी के द्वारा कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ, सिर्फ वो मीटिंग्स में ही डिस्कस किया गया है, तो अगर क्योंकि कोविड नाइन्टीन को ध्यान रखते अगर उसको पैटर्न को फॉलो किया गया तो ज़रूर जो शॉर्ट क्वेश्चन है उनका जो अंक होगा वह आठ अंक होगा। वह जितने भी लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे वो आठ अंक के होंगे। अब हम सेकेंड यूनिट के अंतर्गत जो हमारे लॉन्ग क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस कर लेंगे। इसमें भी हमने चार ही क्वेश्चन इसमें छांटे हैं, अलग किए हैं। तो पहला बहुत ही महत्वपूर्ण है और लिखित, मौखिक एवं प्रयोगात्मक प्रकार के मूल्यांकन की प्रविधियों की विवेचना कीजिए। लिखित तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये प्रश्न अगर आप एक बार देख लेंगे तो ज़रूर कहीं ना कहीं आपको एग्ज़ाम में मिलेगा। जो दूसरा प्रश्न इसमें बनता है जो और भी अच्छा है कि यहाँ देख रहे होंगे, मूल्यांकन की तकनीकी में अंक स्तरीकरण अथवा ग्रेड प्रणाली क्या है, इसका महत्व बताइए। 2019 में पूछा गया है, इम्पॉर्टेंट है। और अगला जो है, मापन के उपकरण से आप क्या समझते हैं, मापन के विभिन्न उपकरणों का वर्णन कीजिए। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इससे पहले भी पूछा गया है दूसरे तरीके से। और अगला जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया है वह है आपका कि अच्छे मापन के उपकरणों की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। ये दो तीन बार से घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जैसे 2018-19 में भी पूछा गया है। और ये मानक मापन के अच्छे उपकरण से आप क्या समझते हैं, विश्वसनीयता एवं वैधता किस प्रकार एक अच्छे परीक्षण की महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं, इस प्रकार से क्वेश्चन घुमा दिया गया है। अच्छे मापन के उपकरण में कौन-कौन से गुण आवश्यक हैं, तो क्वेश्चन घुमा दिया गया है, लेकिन आपको इसका आंसर एक ही देना कि अच्छे मापन के उपकरणों की प्रमुख विशेषताएं। तो इन चार क्वेश्चंस में आपको ज़रूर कोई एक लॉन्ग क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा।
अब हम बात करेंगे यूनिट थर्ड की। यूनिट थर्ड में भी बहुत से क्वेश्चन हैं, उसमें से भी हमने जो शॉर्ट जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं उनकी, उनको हमने बताने का काम किया। यूनिट थर्ड में जो शॉर्ट क्वेश्चन है तो उनको हम पहले डिस्कस कर लें, फिर लॉन्ग को करेंगे। तो शॉर्ट में सबसे पहला जो है निर्माणात्मक संग मूल्यांकन किसे कहते हैं, ये 2019 में पूछा गया है। अगला है, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है, और T A T thematic apperception test, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, पर्सनालिटी से रिलेटेड है। और इसके बाद है आपका सी जी पी ए से आपका क्या समझते हैं, इसके बारे में भी पूछा गया है। और अगर हम अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे इसी शॉर्ट में, तो जैसे दिया हुआ है यहाँ पर कि बुद्धि परीक्षण पर टिप्पणी लिखिए, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। रोर्शा के स्याही धब्बा धब्बों के परीक्षण पर प्रकाश डालिए। जैसा आपको पता है कि हरमन रोर्शा ने पर्सनालिटी से रिलेटेड ये परीक्षण बनाया था, इसीलिए इसे रोर्शास जो है इंक ब्लॉट टेस्ट बोलते हैं। इसके बाद एक है व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी विधि क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और जो अंतिम इसमें है थर्ड यूनिट में, वह है सृजनात्मकता के कारकों को बताइए। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन है, इनको अगर एक बार आप देख लेंगे जरूर एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको ये दिखाई पड़ेंगे। अब हम बात करेंगे थर्ड यूनिट में ही जो लॉन्ग क्वेश्चंस हैं। लॉन्ग क्वेश्चन के अंतर्गत जो पहला क्वेश्चन बन रहा है वह है कि मूल्यांकन से क्या तात्पर्य है, उसके उद्देश्यों प्रकारों का वर्णन कीजिए। समेटिव एंड फॉर्मेटिव मूल्यांकन की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है थर्ड यूनिट से। और थर्ड यूनिट में सतत और व्यापक मूल्यांकन क्या है, छात्रों की प्रगति का मूल्यांकन करने में ये किस प्रकार उपयोगी हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला है मूल्यांकन ग्रेड हेतु, मूल्यांकन हेतु ग्रेड बिंदु औसत और ग्रेजुएट ग्रेड बिंदु औसत पर प्रकाश डालिए। तो ये सी जी पी ए से रिलेटेड है, उसको आप देख लेंगे। और अगला है बुद्धि से आप क्या समझते हैं, बुद्धि के प्रकार का वर्णन कीजिए। तो बुद्धि बहुत, जैसे सामाजिक बुद्धि और जो है मूर्त बुद्धि, अब मूर्त बुद्धि उसके बारे में आपको बताना है। और इसके बाद एक और इसमें जो है जो अंतिम प्रश्न बनता है वो है कि प्रारंभिक, माध्यमिक एवं विश्वविद्यालयी स्तर पर परीक्षा प्रणाली का वर्णन कीजिए, गुण एवं दोषों सुधार के बारे में प्रकाश डालिए। तो ये क्वेश्चन घुमा के भी पूछा जा सकता है। तो अगर ये घुमा के पूछा गया तो अंतिम जो प्रश्न है ये हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये जो है लॉन्ग क्वेश्चन है, इनको आप ज़रूर देखेंगे। तो आपको ज़्यादा क्वेश्चंस देखने की ज़रूरत नहीं होगी, इतने क्वेश्चंस ही आपके कहीं ना कहीं लॉन्ग और शॉर्ट दोनों मिल जाएंगे। अब जो हमारी अंतिम यूनिट है पेपर थर्ड, पेपर फर्स्ट की, उसके बारे में देख लें। पेपर फर्स्ट में ही जैसे इसमें दिया हुआ है कि केंद्रीय प्रवृत्ति का अर्थ बताइए, ये शॉर्ट में पूछा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय प्रवृत्ति के मान का क्या अर्थ है, इसके महत्व को बताइए।
और उसके बाद मध्यमान या माध्य क्या है, मध्यांक किसे कहते हैं, बहुलांक के गुण बताइए, चतुर्थांश विचलन किसे कहते हैं, इनको आपको शॉर्ट में देखना होगा क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण, क्योंकि इसके बगैर ये पेपर कंप्लीट नहीं होता है। इसके बाद जो और है महत्वपूर्ण आपका, वह है जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर कि शतांक से आप क्या समझते हैं, मानक विचलन की उपयोगिता को संक्षेप में बताइए, समझाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सहसंबंध कोरिलेशन के बारे में भी शॉर्ट में पूछा जा रहा है, कितने प्रकार का होता है, और ये जो सहसंबंध के महत्व की विवेचना है इसके बारे में भी पूछा जा रहा है। तो ये जो है शॉर्ट क्वेश्चन हुए जो कंपलसरी हैं। अब हम यूनिट फोर में ही पेपर फर्स्ट के अंतर्गत जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ये ज़रूर कहीं ना कहीं आपको एग्ज़ाम में मिलेंगे। तो आप देख रहे हैं जैसे जो पहला लॉन्ग क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट है वह है केंद्रीय प्रवृत्ति से आप क्या समझते हैं, महत्व एवं सीमाओं की विवेचना कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसके अलावा माध्य विचलन से आप क्या समझते हैं, इसके गुण दोष बताइए। और मानक विचलन स्टैंडर्ड डेविएशन से आप क्या समझते हैं, जो है ग्रुप डेटा और नॉन ग्रुप डेटा, तो अनग्रुप डेटा दोनों से कैसे स्टैंडर्ड डेविएशन की गणना की जाती है उसके बारे में भी आपको बताना पड़ेगा। और यहाँ पर कोरिलेशन से आप क्या समझते हैं इसके बारे में ही पूछा जा रहा है। तो अगर इन क्वेश्चन को इसमें पढ़ लेंगे तो ज़रूर आपको कहीं ना कहीं एग्ज़ाम में ज़रूर जो आपका प्रश्न पेपर पेपर है, जो एग्ज़ाम में फर्स्ट पेपर है, अच्छा जाएगा। अब मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा सभी स्टूडेंट्स को, जो भी बच्चे हमारे वीडियो को देख रहे हैं, तो इस बार थोड़ा पैटर्न बदला हुआ है। इसके साथ साथ ही इस पेपर में आपको मीन मीडियन मोड के क्वेश्चंस भी आप करके जाएँ, क्योंकि वो क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। ये तो थ्योरेटिकल एस्पेक्ट हमने बताया है। मीन, मीडियन और मोड को भी देख कर जाएँ। इसके साथ साथ स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकाला जाता है, ये भी आप मोड का फार्मूला क्या है इसको भी देख लें, क्योंकि इससे रिलेटेड कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको मिलेगा। इसके अलावा इस बार जैसा लखनऊ यूनिवर्सिटी की जो मीटिंग हुई थी उसके अनुसार जो पैटर्न है थोड़ा बदला रहेगा कि किसी बच्चे का जो अचीवमेंट है वो प्रभावित ना हो। इसके लिए जो शॉर्ट क्वेश्चन है उनकी संख्या हाफ कर दी गई है, अर्थात जो पहले आठ क्वेश्चन पूछे जाते थे शॉर्ट के, अब इस बार जो है सिर्फ और सिर्फ बताया जा रहा है कि चार क्वेश्चन ही शॉर्ट में पूछे जाएंगे, जिनकी अंकों की संख्या आठ होगी, अर्थात आठ अंक का प्रत्येक लघु उत्तरीय प्रश्न होगा।
और जो लॉन्ग जो लॉन्ग क्वेश्चन होगा, अर्थात दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की संख्या तो उतनी ही रहेगी, लेकिन पहले होता था कि फ़र्स्ट यूनिट से, सेकेंड यूनिट से, थर्ड यूनिट से, फोर यूनिट से, कि आपको दो क्वेश्चन प्रत्येक यूनिट में दिए रहते थे, सिर्फ़ एक ही करना होता। लेकिन इस बार वो जो यूनिट की बाउंड्रीज होती हैं कि यूनिट नहीं रहेंगी, सारे यूनिट के क्वेश्चंस को एक साथ मिला दिया जाएगा कि question one, two, three, four, five, six, seven, eight, अब उसी में से ही आपको चार करने हैं। अगर आपको लगता है कि जो आपको अच्छे से रटे हुए हैं, याद हैं, तो वो आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। इस प्रकार से किसी भी बच्चे का जो रिपोर्ट कार्ड है वो प्रभावित नहीं होगा। फिर भी ये जो पैटर्न हमने बताया ये मेरे जो भी मीटिंग के आधार पर जो मिला था, लेकिन कोई ऑफिशियल नोटिस इस प्रकार का नहीं आया है। लेकिन आपको पूरी तैयारी करके जाना है। अगर कोई भी पैटर्न वहाँ बदलता है तो उसके लिए Kaushalendra Singh जिम्मेदार नहीं होंगे। तो इस बात को भी ध्यान रखें कि ये नहीं कि मैंने बता दिया कि आप वो पैटर्न जो पुराना पैटर्न था उसको फॉलो ही करके नहीं गए हैं। तो इन चीज़ों को भी देख लें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें व बेल आइकॉन को ही प्रेस कर लें, जिससे सबसे पहले आपको बीएड या एजुकेशनल अपडेट्स मिलती रहे। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।